नमस्कार प्यारे बच्चों, लो फिर हम उपस्थित हो गए आपके लिए एक प्यारी और मज़ेदार कहानी लेकर बालवाटिका से कक्षा दो के लिए। कहानी है रोटी गई रोटी आई। आइए शुरू करते हैं पढ़ना। इस कहानी को आप रीड अलोंग पर भी जाकर पढ़ सकते हैं और वहाँ से आपको स्टार भी मिल सकते हैं। अगर आपको ये कहानी सुननी है तो आप हमारे साथ बने रहिए। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी, रोटी गई रोटी आई। कमल के घर में एक कुत्ता था, उसका नाम था भोंकू। एक दिन कमल भोंकू को रोटी देने गया, तभी एक बंदर रोटी छीन कर भागा। वह छत की दीवार पर बैठ गया। एक कौवे ने रोटी देखी, उसने बंदर से रोटी झपट ली। कौवा उड़कर आंगन के पीपल पर बैठ गया। उस पर एक मोर बैठा था। म्याऊं म्याऊं म्याऊं। उसकी नज़र रोटी पर पड़ी। कौवा रोटी झपट कर उड़ा। नीचे से भोंकू ने शोर मचाया। कौवा घबरा गया। उसके मुंह से निकला उसकी चोंच से रोटी छूट गई। वह आंगन में जाकर गिरी। भोंकू ने लपक कर उसे उठा लिया। जिसकी रोटी थी उसे मिल गई। आज की कहानी खत्म। तो अच्छी थी ना, मज़ेदार, आपको पसंद आई होगी। तो आज की कहानी में इतना ही। नमस्कार।